आमजन में विश्वास और अपराधियों में डर, राजस्थान पुलिस की ये टैगलाइन अमूमन हम देखते हैं और जिसका ध्येय राजस्थान पुलिस ये कहना और बताना चाहती है कि वो अपराधियों में डर बैठाकर आमजन में कहीं ना कहीं विश्वास जताना चाहती है। लेकिन अगर खाकी को पहनने वाली पुलिस ही डर डर के साय में जिए और अपराधियों में भय बनाने की बजाय खुद भय के अंदर दिखती नजर आए तो आमजन में विश्वास बना पाना एक चुनौती का काम होगा। नमस्ते, मैं लोकेश KD News के लिए आज खबर राजस्थान पुलिस से जुड़ी है। हाल का मामला Alwar जिले के अरावली विहार थाने का है। आप हैरान हो जाएंगे जब पूरे मामले को सुनेंगे किस प्रकार पुलिस के एक अधिकारी से लेकर पुलिस के अनेक कांस्टेबल इस पूरे घटनाक्रम में पीड़ित बताए जा रहे हैं और जब पुलिस इस हद तक इस प्रकार से फंस सकती है तो आमजन किस प्रकार से ऐसे गिरोह से परेशान होता होगा। पूरा मामला जानने के लिए हम बात करेंगे अरावली विहार थाने में सोमवार को दर्ज हुई दो अलग-अलग एफआईआर रिपोर्ट के बारे में। एक एफआईआर दर्ज कराई है डी के कुमेर के थाना अधिकारी महेंद्र कुमार राठी ने और एक रिपोर्ट दर्ज कराई है जयपुर के जोबनेर में कार्यरत हेड कांस्टेबल रोहिताश रेगर ने। दोनों पीड़ित इस बात में अपना जिक्र करते हैं, इस एफआईआर में ये जिक्र करते हैं कि एक महिला जो लगातार उनके संपर्क में थी, सामान्य दोस्ती से उनकी शुरुआत होती है, वो उनके संपर्क में आती है और उन्होंने बाकायदा लिखित रिपोर्ट में ये कहा है कि नशीला पदार्थ खिलाकर उस महिला ने कुछ अश्लील फोटो और वीडियो उन दोनों की बनाई, जिसके बाद लगातार महिला उनसे पैसे की डिमांड कर रही थी। एक्सटॉर्शन मशीन के रूप में अभी तक एक करोड़ से ज्यादा की वसूली महिला कर चुकी है। महिला पूरे गिरोह को ऑपरेट करती है और इस महिला को ही इस गिरोह का सरगना बताया गया है। प्रारंभिक जांच में पुलिस लगातार चार लोगों की गिरफ्तारी की बात कर रही थी, जिसमें तीन महिलाएं और एक पुरुष शामिल है। पुलिस की रेड के बाद महिला के घर से कुछ आपत्तिजनक दस्तावेज, जिनका उपयोग वे लगातार ब्लैकमेलिंग के लिए किया करते थे, बरामद होने जैसी बात सामने आई है। इस गिरोह में शामिल चार लोगों को लगातार पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। ये आपस में भाई बहन बताए जा रहे हैं। वहीं इसी से जुड़े हुए राजस्थान पुलिस के दो जवान भी इस गिरोह के सदस्य बताए जा रहे हैं, जिन्हें भी गिरफ्तार कर लिया गया है। ये दोनों भरतपुर जिले में ही कार्यरत हैं, जिनके नाम गंगाधर और विनोद हैं और इन्हें भी इस गिरोह का सदस्य मानकर गिरफ्तारी कर ली गई है। अब तक प्रारंभिक जांच की बात करें तो जो थाना अधिकारी है महेंद्र कुमार राठी लगभग छियानवे लाख रुपए इस महिला को दे चुके हैं। वहीं जो हेड कांस्टेबल है रोहिताश रेगर, वो ग्यारह लाख रुपए इस महिला को honey trap के जाल में फंसकर दे चुके हैं। महिला की डिमांड अभी भी लगातार बढ़ती जा रही थी और इसी से तंग आकर अंत में उन्हें अरावली विहार थाने में इस महिला के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाना पड़ा। मीडिया में पूरा मामला आने के बाद पुलिस प्रशासन के लगातार होश उड़ गए। इतना बड़ा धन लगातार एक्सटॉर्शन मनी के रूप में मांगा जा चुका है और दिया भी जा चुका है। सुनिए Alwar जिले के पुलिस कप्तान आनंद शर्मा क्या कह रहे हैं पूरे मामले को लेकर।
एक कल जो है दो व्यक्ति, एक उनमें पुलिस में सीआई हैं और एक कांस्टेबल हैं, उन्होंने अरावली विहार थाने पर एक रिपोर्ट दी कि इस थाना क्षेत्र के रहने वाली एक महिला से वो 2022 में संपर्क में आए कोई कॉमन फ्रेंड्स के माध्यम से, और फिर उनके संपर्क बढ़े और उस महिला ने किसी तरह से जो उनके हैं कुछ आपत्तिजनक फ़ोटो वीडियो एक्वायर किए और उसके बाद वो लगातार इनको दुष्कर्म के केस में फंसाने की धमकी देकर के ब्लैकमेल कर रही है। जो उन्होंने एफआईआर दर्ज कराई है उसमें सीआई ने बताया है कि वो अब तक 90 लाख रुपए महिला को दे चुके हैं, जिसमें 50 लाख रुपए तो बैंकिंग ट्रांजैक्शंस और ऑनलाइन और चेक्स के थ्रू और 40 लाख रुपए कैश। उन्होंने ये भी पेश किया है कि किन-किन लोगों से वो ये पैसा उधार लेकर के उन्होंने इसको दिया है। इसी प्रकार जो कांस्टेबल है वो 6.5 लाख रुपए जो है अपने खाते से ऑनलाइन उसके खाते में जमा करा चुका है। और ये पूरा एक गिरोह है जिसमें करीब 8 सदस्य हैं, उनका कहना है, जिसको उन्होंने नामजद कराया है। तो अब एक बार जब हम इसमें गहनता से अनुसंधान करेंगे तो हो सकता है कुछ जो और विक्टिम्स हैं उनके भी नाम सामने आए।
पुलिस रिपोर्ट्स की माने तो महिला एक बड़े गिरोह को ऑपरेट करती है, खुद इसकी सरगना है। इससे पहले भी 6 से ज्यादा मुकदमे वो अलग-अलग लोगों के खिलाफ दर्ज करवा चुकी है। इसने एक मुकदमा अपने पति के खिलाफ दहेज प्रताड़ना का दर्ज करवाया है। साथ ही साथ 2021 में अरावली विहार थाने के ही एक एएसआई रामजीत गुजर के खिलाफ भी बलात्कार का मुकदमा ये दर्ज करवा चुकी है, जिसमें रामजीत गुजर को तत्कालीन अदालत ने फैसला सुनाया था, बलात्कार का दोषी माना था, 10 वर्ष का उन्हें कारावास हुआ और उन्हें पुलिस सेवा से बर्खास्त कर दिया गया। अगर मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो ये उसी रिपोर्ट्स के आधार पर लगातार दूसरे पुलिसकर्मी और अलग प्रकार के व्यक्तियों पर दबाव बनाती थी, उस प्रकार से पैसे लेने का प्रयास करती थी और कई हद तक इसमें यह कामयाब भी होती नजर आई है। अब देखना होगा जब पुलिस जिसके जिम्मे लोगों को समझाने का, लोगों को बताने का, लोगों को सुरक्षित रखने का जिम्मा है, जब वो ही खुद honey trap जैसे संगीन मामलों में घिरती नजर आएगी तो आम जन के लिए विश्वास कर पाना बेहद कठिन होगा। पुलिस अब इस मामले में लगातार तफ्तीश कर रही है, गिरफ्तारियां हो रही हैं, जांच की जा रही है, लगातार और भी इसमें परिवादी सामने आ रहे हैं जो अब तक सामने नहीं आए थे, क्योंकि जांच जैसे जैसे आगे बढ़ी लगातार पुलिस कह रही है कि अब परिवादी खुलकर सामने आ रहे हैं जो इस गिरोह के शिकार हुए हैं, honey trap के शिकार हुए हैं और उस उन लोगों ने इस महिला को क्या कितना पैसा दिया है, तमाम चीजें अभी जांच का विषय है। लगातार पुलिस पूरे मामले की निगरानी कर रही है।
honey trap के देश भर के ऐसे मामलों की यदि पूरी अगर स्टडी की जाए तो लगातार ऐसे मामलों में इजाफा हुआ है। ऐसे गिरोह लगातार देश भर में राज्य के अलग-अलग कोनों में ऑपरेट कर रहे हैं, जिनका टारगेट इसी प्रकार से होता है। ये लोग या तो सोशल मीडिया के माध्यम से या व्यक्तिगत उन लोगों की पहचान, अ, जारी करके उनसे संपर्क करते हैं। फोन, चैटिंग, मिलना जुलना, दोस्ती, इन सब के आधार पर संबंध बनाने का प्रयास करते हैं और फिर एक मोटी रकम की डिमांड लगातार की जाती है। ऐसे गिरोह लगातार सामने आ रहे हैं। आमजन को भी इस प्रकार के गिरोहों से बचना चाहिए, क्योंकि इस प्रकार से आप स्वयं अपनी सुरक्षा कर सकते हैं। साथ ही साथ लोगों को भी आपको समझाइश करना चाहिए कि इस प्रकार के गिरोहों से लगातार बचने के प्रयास किए जाएं।